नमस्कार, मैं Kailash sharma एक बार फिर उपस्थित हूं आपके सामने कक्षा 8 वसंत भाग 3 का छठा पाठ लेकर, जिसका नाम है भगवान के डाकिए। इसके रचयिता हैं रामधारी सिंह दिनकर। आइए सबसे पहले कविता का सस्वर गायन करते हैं। पक्षी और बादल ये भगवान के डाकिए हैं, जो एक महादेश से दूसरे महादेश को जाते हैं। हम तो समझ नहीं पाते हैं, मगर इनकी लाई चिट्ठियां पेड़ पौधे पानी और पहाड़ बांचते हैं। हम तो केवल यह आंकते हैं कि एक देश की धरती दूसरे देश को सुगंध भेजती है और वह सौरभ हवा में तैरते हुए पक्षियों की पांखों पर तिरता है और एक देश का भाप दूसरे देश में पानी बनकर गिरता है। रामधारी सिंह दिनकर। आगे बढ़ने से पहले कुछ महत्वपूर्ण बिंदुओं पे चर्चा करते हैं। कवि ने पक्षी और बादलों को भगवान के डाकिए कहा है। पक्षी और बादल किसी देश की सीमाओं में बंधकर नहीं रहते, ये एक देश से दूसरे देश को जाते रहते हैं। इनके संदेशों को पेड़ पौधे पहाड़ झरने आदि पढ़ पाते हैं। भगवान के डाकिए हमें प्रेम, सौहार्द, एकता और समानता का संदेश देते हैं। कवि ने प्रकृति के माध्यम से हमें मिलकर रहने का संदेश दिया है। तो आइए कविता का भावार्थ समझते हैं। पक्षी और बादल ये भगवान के डाकिए हैं, जो एक महादेश से दूसरे महादेश को जाते हैं। पक्षी और बादल को कवि ने भगवान के डाकिए कहा है। डाकिए यानी संदेश पहुंचाने वाले, यानी पक्षी और बादल भगवान का संदेश पहुंचाते हैं। ये भगवान के संदेश वाहक हैं जो एक महादेश से दूसरे महादेश को जाते हैं। महादेश यानी बड़ा देश। ये एक देश की सीमाओं में बंध कर नहीं रहते, ये एक देश से दूसरे देश में जाते रहते हैं। कवि कहते हैं कि जिस प्रकार हमारे संदेशों को एक स्थान से दूसरे स्थान पर भेजने का कार्य डाकिए करते हैं, उसी प्रकार भगवान का संदेश भेजने का कार्य पक्षी और बादल करते हैं। अतः ये भगवान के डाकिए हैं। ये एक देश से दूसरे देशों में जाते हैं और भगवान का संदेश पहुंचाते हैं। हम तो समझ नहीं पाते हैं, मगर उनकी लाई चिट्ठियां पेड़ पौधे पानी और पहाड़ बांचते हैं। कवि कहते हैं कि पक्षी और बादलों द्वारा लाई हुई चिट्ठियों को, उनके द्वारा लाए हुए संदेश को हम समझ नहीं पाते हैं, मगर उनकी लाई चिट्ठियां, चिट्ठियां यानी पत्र अर्थात संदेश, उनके संदेशों को पेड़ पौधे पानी पहाड़ आदि बांचते हैं।
बांचते हैं यानी पढ़ते हैं। कवि कहते हैं कि इन भगवान के डाकियों का लाया हुआ संदेश हम समझ नहीं पाते हैं। इनके द्वारा लाई गई चिट्ठियों में प्रेम और भाईचारे का, एकता और सद्भावना का संदेश होता है। इनके संदेश तो पेड़ पौधे, पहाड़, झरने आदि ही पढ़ पाते हैं और उसी के अनुसार व्यवहार भी करते हैं। यानी पेड़ पौधे, पहाड़, झरने आदि ये सबको समान रूप से अपने फल, छाया, फूल, पानी आदि देते रहते हैं। ये किसी के साथ भेदभाव नहीं करते। ये हमें मिलकर रहने की प्रेरणा देते हैं। हम तो केवल यह आंकते हैं कि एक देश की धरती दूसरे देश को सुगंध भेजती है और वह सौरभ हवा में तैरते हुए पक्षियों की पाखों पर तिरता है। हम तो केवल यह आंकते हैं, आंकते हैं यानी अनुमान लगाते हैं, अर्थात हम केवल ये अनुमान लगाते हैं कि एक देश की धरती दूसरे देश को सुगंध भेजती है, यानी एक देश की खुशबू हवा के माध्यम से उड़कर दूसरे देश में जाती है। हम केवल इतना ही अनुमान लगाते हैं, उसके पीछे जो प्रेम भाईचारे का संदेश छुपा है वो हम नहीं समझ पाते हैं। हम सोचते हैं कि यह सौरभ, सौरभ यानी सुगंध, ये खुशबू हवा में तैरते हुए और पक्षियों की पाखों पर यानी पंखों पर सवार होकर दूसरे देश में चला जाता है। इसका भावार्थ है, कवि कहते हैं कि हम लोग तो केवल यह अनुमान लगाते हैं कि एक देश की धरती दूसरे देश को संदेश के रूप में अपनी सुगंध भेजती है। वह सुगंध हवा में तैरती हुई और पक्षियों के पंखों के माध्यम से दूसरे देश में पहुंचती है, लेकिन इन भगवान के डाकियों द्वारा लाए इन संदेशों में छुपी हुई प्रेम और भाईचारे की भावना हम नहीं समझ पाते हैं। कवि आगे कहता है, और एक देश का भाप दूसरे देश में पानी बनकर गिरता है। एक देश का भाप यानी वाष्प, अर्थात एक देश का पानी गर्म होकर भाप के रूप में ऊपर उठता है और वही पानी दूसरे देश में पानी के रूप में गिरता है। गिरता है यानी बरसता है। इसका भावार्थ है, कवि कहते हैं कि एक देश का पानी भाप के रूप में ऊपर उठता है और वही पानी बारिश के रूप में दूसरे देश में बरसता है, अर्थात बारिश और नदियों के माध्यम से एक देश का पानी दूसरे देश में पहुंचता है। अतः पक्षी, हवा, बादल, पानी आदि किसी देश की सीमाओं में बंद कर नहीं रहते, ये एक देश से दूसरे देश में जाते रहते हैं, क्योंकि ये भगवान के डाकिए हैं जो हमें विश्व बंधुत्व का संदेश देते हैं, यानी हम सबको मिलकर रहने का संदेश देते हैं। अब हम चर्चा करेंगे अभ्यास कार्य पर। सबसे पहले कविता से पहला प्रश्न है, कवि ने पक्षी और बादल को भगवान के डाकिए क्यों बताया है, स्पष्ट कीजिए।
जिस प्रकार हम लोगों के संदेशों को एक स्थान से दूसरे स्थान पर भेजने का कार्य डाकिए करते हैं, उसी प्रकार भगवान के संदेश भेजने का कार्य पक्षी, हवा, बादल आदि करते हैं। इसलिए कवि ने इन्हें भगवान के डाकिए कहा है। अगला प्रश्न है, पक्षी और बादल द्वारा लाई गई चिट्ठियों को कौन-कौन पढ़ पाते हैं? सोचकर लिखिए। पक्षी और बादल द्वारा लाई गई चिट्ठियों को पेड़, पौधे, पानी, पहाड़ आदि पढ़ पाते हैं। अगला प्रश्न है, किन पंक्तियों का भाव है कि पक्षी और बादल प्रेम, सद्भाव, एकता का संदेश एक देश से दूसरे देश को भेजते हैं? यानी कविता की कौन सी पंक्तियों में ये भाव छुपा है? वे पंक्तियां हैं, पक्षी और बादल ये भगवान के डाकिए हैं जो एक महादेश से दूसरे महादेश को जाते हैं। आगे कहा है, प्रकृति देश देश में भेदभाव नहीं करती, एक देश से उठा बादल दूसरे देश में बरस जाता है। यह भाव छुपा है कविता की इन पंक्तियों में। और एक देश का भाप दूसरे देश में पानी बनकर गिरता है। अगला प्रश्न है, पक्षी और बादल की चिट्ठियों में पेड़, पौधे, पानी और पहाड़ क्या पढ़ पाते हैं? पक्षी और बादल भगवान के डाकिए हैं। इनके द्वारा लाई चिट्ठियों में पेड़, पौधे, पानी और पहाड़ प्रेम, सद्भावना, परस्पर मेल और समानता का संदेश पढ़ पाते हैं। पेड़, पौधे, पानी और पहाड़ आदि उस संदेश के अनुसार व्यवहार भी करते हैं। अगला प्रश्न है, एक देश की धरती दूसरे देश को सुगंध भेजती है, कथन का भाव स्पष्ट कीजिए। एक देश की धरती दूसरे देश को अपनी सुगंध के माध्यम से प्रेम और सद्भावना का संदेश भेजती है। धरती अपने फूलों की खुशबू को हवा व पक्षियों के माध्यम से तथा अपने पानी को नदियों व बादलों के माध्यम से दूसरे देशों में भेजकर हमें आपस में मिलकर रहने का व भेदभाव न करने का संदेश देती है। अब कविता से आगे पहला प्रश्न है, पक्षी और बादल की चिट्ठियों के आदान प्रदान को आप किस दृष्टि से देख सकते हैं? पक्षी और बादल की चिट्ठियों के आदान प्रदान को हम प्रेम, सद्भाव, एकता, समानता आदि के संदेश के रूप में देख सकते हैं। इनकी चिट्ठियों के माध्यम से ईश्वर यही संदेश हमें देना चाहते हैं। अगला प्रश्न है, आज विश्व में कहीं भी संवाद भेजने और पाने का एक बड़ा साधन इंटरनेट है। पक्षी और बादल की चिट्ठियों की तुलना इंटरनेट से करते हुए दस पंक्तियां लिखिए। प्राचीन काल में चिट्ठी भेजने का कार्य पक्षियों द्वारा किया जाता था। फिर तार, टेलीफोन, फैक्स, मोबाइल आदि के माध्यम से संदेश भेजे जाने लगे।
वर्तमान में संदेश भेजने का आधुनिकतम साधन इंटरनेट है। इंटरनेट के माध्यम से पल भर में ही संदेश कोसों दूर पहुंच जाता है। इंटरनेट के माध्यम से हम अपने प्रियजनों को संदेश भेजते हैं, जबकि पक्षी और बादलों द्वारा लाए संदेश संपूर्ण मानव जाति के लिए होते हैं। इनमें प्रेम और भाईचारे का भाव होता है। हालांकि आज सोशल मीडिया के माध्यम से एक बार में ही एक ही साथ संपूर्ण मानव जाति के लिए संदेश भेजा जा सकता है। अगला प्रश्न है, हमारे जीवन में डाकिए की भूमिका क्या है? इस विषय पर 10 वाक्य लिखिए। हमारे जीवन में डाकिए की भूमिका बहुत महत्वपूर्ण है। डाकिया हमारे अपनों के संदेशों को हम तक पहुंचाता है। वह अनपढ़ लोगों को संदेश पढ़कर सुनाता है तथा पत्रों का जवाब लिखने में भी सहायता करता है। अतः वह भी हमारे सुख दुख का भागीदार होता है। मनी ऑर्डर और बधाई संदेश लाने पर डाकिए का बहुत सम्मान किया जाता है। आज भी अनेक घरों की अर्थव्यवस्था मनी ऑर्डर पर निर्भर है। आज इंटरनेट का चलन अधिक होने के कारण डाकियों का कार्य भी कम हुआ है, लेकिन ग्रामीण क्षेत्रों में, दूर दराज के क्षेत्रों में तथा पहाड़ी इलाकों में आज भी डाकियों को किसी देवदूत से कम नहीं माना जाता। आगे बढ़ते हैं अनुमान और कल्पना की ओर। डाकिया, इंटरनेट के डब्ल्यू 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 तथा पक्षी और बादल, इन तीनों संवाद वाहकों के विषय में अपनी कल्पना से एक लेख तैयार कीजिए। लेख लिखने के लिए आप चिट्ठियों की अनूठी दुनिया पाठ का सहयोग ले सकते हैं। प्राचीन काल में पक्षियों द्वारा संदेश भेजे जाते थे। पक्षियों को इस तरह प्रशिक्षित किया जाता था कि वे संदेश को सही स्थान पर व सही व्यक्ति को ही देते थे। इसी कार्य को और अधिक तेजी से करने के लिए हरकारे व घुड़सवारों को भेजा जाने लगा। डाक विभाग बनने के बाद डाकिए इस कार्य को और भी अधिक सुचारू रूप से करने लगे। वर्तमान में संदेश भेजने का आधुनिकतम साधन इंटरनेट है। इंटरनेट के माध्यम से पल भर में ही कोसों दूर संदेश भेजे जाने लगे हैं। अतः समय समय पर संचार साधनों और उनकी भूमिका में परिवर्तन होता रहता है। ये था पाठ भगवान के डाकिए। इस पाठ से संबंधित कोई भी प्रश्न हो तो कृपया कमेंट्स में लिखकर अवश्य पूछें। धन्यवाद।